और आज जो रेमेडी मैं आपको बताने जा रही हूँ ना, ये रेमेडी आपके चेहरे पे 10 मिनट पे ही ऐसा निखार लाएगा, आपकी स्किन को सॉफ्ट स्मूथ बनाएगा। सर्दियों को देखते हुए ना आजकल जो भी रेमेडी मैं शेयर कर रही हूँ मौसम के हिसाब से कर रही हूँ, मौसम के साथ चल रही हूँ। तो चलो बनाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको लेना है 1 स्पून हनी। हनी हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, कलर को निखारता है, स्किन से हर तरह की प्रॉब्लम को भी दूर करता है और एक चमक लाता है। तो आपको हनी लेना है 1 स्पून, ठीक है। अब यहाँ पे हम जो ऐड करेंगे चंदन पाउडर ऐड करेंगे, ये भी हम लेंगे 1 स्पून, एक बड़ा स्पून लेंगे। चंदन पाउडर हमारी स्किन से दाग धब्बों को हटाता है। सर्दियों में चंदन पाउडर का यूज हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि बहुत सारे लोग के साथ ये प्रॉब्लम होती है मुहासे की, दाग धब्बों की, तो वो लाइट कर देता है, गायब कर देता है और साथ ही हमारे कलर को फेयर करता है। तो इसे भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और इसे अच्छे से मैं मिक्स कर रही हूँ। दिवाली की सफाई कर रही थी तो मैंने सोचा एक फेस पैक लगा ले, क्योंकि हाथ पैर भी गंदे हो गए थे, फेस भी बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था, धूल मिट्टी जमा हो गई थी। तो मैंने सोचा आप लोग के साथ शेयर भी कर दूँगी। अब यहाँ जो मैं ऐड कर रही हूँ, ले रही हूँ कच्चा दूध, 2 बड़े चम्मच ले रही हूँ। और ये हमारे कलर को तो फेयर करता ही, हमारे कलर से डेड स्किन भी निकालता है और एक अच्छा टोनर भी कह सकते हो। तो मैं बॉयल दूध नहीं, कच्चे दूध का बहुत ज़्यादा यूज करती हूँ फेस पैक में। अगर आपने दूध को गर्म कर लिया तो ठंडा करके ही लेना। अब यहाँ पे जो ऐड करेंगे कस्तूरी हल्दी मैंने ऐड किया है, हाफ स्पून से भी कम लिया है। और यह एंटीबायोटिक होता है, हर तरह की स्किन प्रॉब्लम को दूर करता है, हमारे स्किन के कलर को लाइट करता है, ब्राइट करता है, ठीक है। अब यहाँ लास्ट में मैं जो ऐड करने जा रही हूँ, लास्ट में नहीं, अभी एक चीज़ और भी ऐड करना है, ये है बेसन। और बेसन से अच्छा तो कोई भी फेस वाश नहीं है। ये बहुत अच्छा फेस वाश का काम करता है और स्किन से हर तरह के डेड स्किन, मैल, गंदगी, जिद्दी से जिद्दी उसे निकालता है, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स को भी निकालता है। अब यहाँ मैं ऐड करने जा रही हूँ विटामिन ई कैप्सूल, क्योंकि देखो सर्दियों का मौसम है, स्किन ड्राई भी हो रही है, हाँ, तो कैप्सूल डालना बनता है। अगर आपके पास कैप्सूल नहीं है तो आप बादाम ऑयल भी ले सकते हो, कोकोनट ऑयल भी ले सकते हो, ग्लिसरीन भी ऐड कर सकते हो अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा खींची खींची सी ड्राई है, या तो आप मलाई ऐड कर लेना, ठीक है, सबसे अच्छा होगा। मेरी स्किन अभी बहुत ज़्यादा ड्राई फेस की नहीं हो रही है, बस हाथ पैर मेरे ना बहुत ज़्यादा रूखे बेजान से हो गए हैं। तो इसे मिक्स कर लिया, बहुत अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आप यहाँ पे नींबू का जूस भी ऐड कर सकते हो। ये मैंने अपने लिए खुद के लिए बनाया है, इसलिए मैं अपनी स्किन टाइप को देख करके इस रेमेडी को बनाया है। तो चलो फटाफट लगा के भी दिखा देते हैं। तो ये देखो मैं रूम में ही हूँ अपने <laughs> आज, क्योंकि रूम की सफाई कर रही थी तो मैंने कहा फेस पैक लगा लेते हैं, उसके बाद फिर से काम में जुटते हैं। तो पूरे फेस पे इसे अच्छे से आपको अप्लाई कर लेना है, और जब तक ये 15-20 मिनट लगेगा, 25 मिनट भी लग सकता है फेस पे सूखने में, तब तक मैं और भी सफाई कर <laughs> लेती हूँ। और उसके बाद मैं बताऊँगी इसे हटाना कैसे, जिससे आपकी मैल भी गंदगी भी हट जाएगी। अगर आप सफाई कर रहे हो घर की और आपके हाथ पैर गंदे हो गए हैं, फेस गंदा हो गया, लग रहा है कि धूल आके जमा हो गई है, निकल नहीं रही है, तो अब मैं यहाँ 20 मिनट के बाद इसे हटा रही हूँ।
गुनगुने पानी में मैं टॉवल को गीला किया है और उसे निचोड़ के, और जैसे मैं हटाती हूँ हर फेस पैक आपको बताती हूँ, इससे क्या होता है ना, हमारी स्किन डीप क्लीन होती है, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स की प्रॉब्लम है वो भी निकल जाती है, ओपन स्पोर्ट्स गहराई से जाके साफ़ हो जाता है, ठीक है, जिससे पिंपल्स दाग धब्बे नहीं निकलते हैं। तो इसके बाद मैं गुनगुने पानी से फेस को क्लीन कर लेती हूँ, धुल के आती हूँ। और ये देखो धुल लिया। अब इसके बाद मैं लगाऊंगी aloe vera gel. आप कोई भी मॉइस्चराइज़र लगा सकते हो, कोई भी क्रीम भी लगा सकते हो, क्योंकि अभी मुझे और भी सफाई करनी है। तो बस मैं इसको लगा करके जा रही हूँ काम पे लगने, और फिर आपको मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ कल। बहुत अच्छा वीडियो लाएंगे हेयर के लिए, होममेड शैम्पू घर पे कैसे बनाएंगे, ठीक है।